जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी आद्यशक्ति भवानी, आह्लादिनी शक्ति, कष्ट निवारिणी, दुख निवारिणी, महिषासुर मर्दनी, चंडमुंड नाशिनी, सिंह वाहिनी, क्लेश नाशिनी, पापनाशिनी, दुरीतापहारिणी, शत्रु संग विदारिणी, आपको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे। ओम ह्रीं दुर्गाय नमः, क्रीं कालिकाय नमः, ओम बम भैरवाय नमः, हम हनुमते नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय और ओम क्लीं कृष्णाय नमः। देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल, रहस्यमय ज्ञान। बहुत सी माता बहनों को रात को सपने में छोटे छोटे बच्चे नजर आते हैं और कई बार तो ऐसे बच्चे भी नजर आते हैं जो बच्चे पैदा होते हुए भी दिखते हैं। कुछ माता बहनों से हमारी व्यक्तिगत चर्चा हुई तो उनने कहा हमें ऐसा भी महसूस होता है सपने के अंदर कि हमने एक बच्चे को जन्म दिया। और कुछ ये कहती कि हम छोटे छोटे बच्चे को खिला रहे जो दूध मुंह है बच्चे हैं, परंतु वो चल फिर रहे हैं, उछल रहे, कूद रहे, जैसे गेंद उछलती है, इस तरीके से खेलते हैं गोदी में। तो जिस भी माता बहन को, चाहे वो शादीशुदा हो या कुंवारी हो, यदि उनको छोटे छोटे बच्चे सपने में नजर आते हो तो समझ जाना चाहिए उस स्त्री के ऊपर कलुआ वीर नामक शक्ति लग चुकी है। मानो या न मानो, यह सत्य है। और अब ये मान करके चल लो, जिस भी स्त्री को ऐसी शक्ति लग जाती है उसके बच्चे पैदा नहीं होते हैं और धीरे धीरे उसका मासिक धर्म खराब हो जाता है। या तो आएगा ही नहीं, और आएगा तो इतना जल्दी जल्दी आएगा कि बच्चे कंसीव नहीं कर सकती। उसे बांझ शब्द से नवाजा जाता है। और यदि विवाह के पहले किसी लड़की को ऐसे आने लग जाए सपने, तो मान के चले उसका तो विवाह भी नहीं होता है, और विवाह हो जाएगा तो बच्चे पैदा नहीं होंगे। और यह भी पिछले जन्म के कर्म के अनुसार उसके ऊपर लगता है। कई बार तो यह कलवावीर छोड़ भी दिया जाता है, और कई बार विवाह के समय पे जब दुल्हे दुल्हन स्टेज पर खड़े होते हैं, फेरे लेते हैं, उस समय पे खिलाई पिलाई करके छोड़ दिया जाता है या मंडप में ला करके उनके साथ में कर दिया जाता है। इसीलिए जब भी विवाह हो तो विवाह के समय पर जो मंडप छापा जाता है, जिसके अंदर फेरे लिए जाते हैं, उसकी पूर्ण सुरक्षा तंत्रिक से करवाना चाहिए। किसी योग्य पुरुष से चौकी लगवाना चाहिए ताकि वहाँ पर कोई भी ऐसी नकारात्मक ऊर्जा वाली शक्ति यदि कोई लेकर के आता है, छोड़ता है, बिठाता है, तो वह उसमें नहीं आ पाए, उस घेरे में नहीं आ पाए। और इसको कलवा वीर को जब स्टेज पर पति पत्नी खड़े रहते हैं, विवाह होता है उस वक्त में, तो बहुत से लोग उनको पान खिलाते हैं। परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं, रातें रिश्तेदार भी हो सकते हैं, दोस्त यार भी हो सकते हैं। तो पान के अंदर भी ये तंत्रात्मक आइटम कलवा वीर वाली डाल करके खिला दी जाती है, जिससे उस स्त्री के बच्चे पैदा नहीं होते हैं। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि एक तो जब फेरे लेते हैं तब मंडप में किसी अन्य व्यक्ति का प्रवेश नहीं होना चाहिए, ऐसी जगह मंडप बनाना चाहिए। और जब स्टेज पर खड़े होते हैं दुल्हा दुल्हन तो दूसरों के हाथ से कोई भी पान नहीं खाना चाहिए, मिठाई नहीं खाना चाहिए, इस बात का ध्यान अवश्य रखें। यह है कलवा वीर। कलवा वीर का मतलब होता है छोटा बच्चा जो स्त्री के गर्भ में आने के बाद एक दिन, दो दिन, चार दिन, महीने भर, दो महीने का बच्चा मर जाता है और उसको जब जमीन में गाड़ दिया जाता है या नदी में विसर्जन कर दिया जाता है, तो ऐसे बच्चे की आत्मा को तांत्रिक लोग, गुनिया लोग, भोपा लोग, भगत लोग उसको निमंत्रण दे करके, सिद्ध करके लेकर के आ जाते हैं और इस तरीके से छोड़ने का काम करते हैं। ये सिर्फ ज्ञान पर्पस से मैं आपको बता रहा हूं कि यदि किसी के साथ ऐसा हो रहा है तो समझ जाओ कि कलवा वीर लगा है, अब बच्चे पैदा नहीं होंगे और उस स्त्री का शरीर खराब होगा ही होगा। धीरे धीरे उसके हाथ पैर टूटने लगते हैं, कमर में दर्द होने लगता है, अलग अलग जगह दर्द होने लगता है। ऐसा भी होता है तो समझ जाओ कलवा वीर लग चुका है। इसलिए मनुष्य को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अपने परिवार में यदि किसी भी स्त्री को ऐसे छोटे छोटे बच्चे दिखते हो तो वो अपने माता पिता को या पति को अवश्य बताएं ताकि उसका इलाज किया जा सके। अन्यथा आप डॉक्टरी कितना ही इलाज करा लेना, आपके बच्चे पैदा नहीं होंगे। यदि आप किसी को ऐसे बच्चे दिखते हो सपन में तो देव राधा ट्रस्ट से संपर्क कर सकते हैं ताकि उसकी कोख जो बांध दी गई है उस कोख को खोला जा सकता है।
Nine eight nine three one two eight zero four seven पर संपर्क करें और seven six four nine eight six two seven one two ये व्हाट्सएप नंबर है। Seven nine eight seven two three seven double eight five ये व्हाट्सएप नंबर है। इन नंबर पर आप संदेश दे करके, पूरी जानकारी दे करके आप अपना इलाज करवा सकते हैं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।